Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Nifty FMCG Index के ETF की, जिसके द्वारा आप FMCG सेक्टर के स्टॉक्स में बहुत ही आसानी से इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि अगर आप FMCG सेक्टर के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है और क्या आपको करंट मार्केट प्राइस पे FMCG के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना भी चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो आप अगर मेरे वीडियोस को रेगुलरली फॉलो करते हैं तो आप जानते ही होंगे कि आजकल हम इंडेक्स बेस्ड ETF में जो इन्वेस्टमेंट की ऑप्शन है उसको डिस्कस कर रहे हैं। तो इससे पहले हमने ऑटो और IT जो इंडेक्स के ETF है उनके बारे में डिस्कस किया था। थोड़े समय पहले मैंने बैंक और Nifty 50 में जो ETF की ऑप्शंस अवेलेबल हैं उसके बारे में डिस्कस किया था। तो अगर आप इनके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप ये वीडियोस देख सकते हैं जो कि मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। और आज बारी है Nifty FMCG Index की, जिसको कि हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस इंडेक्स को डिजाइन किया गया था ताकि ये जो FMCG यानी कि fast moving consumer goods sector की कंपनीज हैं उसके बिहेवियर और परफॉर्मेंस को रिफ्लेक्ट कर सके। FMCG सेक्टर में जैसे वो कंपनीज होती हैं जिनके प्रोडक्ट नॉन ड्यूरेबल होते हैं, मास कंजम्पशन के प्रोडक्ट होते हैं और साथ-साथ में अवेलेबल ऑफ द शेल्फ होते हैं। तो इसमें 15 जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड स्टॉक्स हैं उसको इंक्लूड किया जाता है इस इंडेक्स में। और इस इंडेक्स को काफी तरह से यूज किया जाता है, जैसे कि फंड पोर्टफोलियोज की बेंचमार्किंग के लिए या Index Fund या ETF लॉन्च करने हैं कंज्यूमर बेस, तो उसके लिए भी इस इंडेक्स को यूज किया जाता है। तो आज की डेट में जो इसमें 15 कंपनीज इंक्लूडेड है उसमें आपको वरुण बेवरेजेस दिखेगी, HUL दिखेगी, गोदरेज कंज्यूमर दिखेगी, Colgate Palmolive, Tata consumer, PNG, Nestle, ITC, Marico, Dabur, Britannia, Radico Khaitan, Emami, United Breweries और यूनाइटेड स्पिरिट्स। तो अगर आप इंडिविजुअली इन कंपनीज का अगर एक एक स्टॉक भी लेते हैं तो लगभग आपके पचास हजार रुपए लग जाएंगे, क्योंकि जैसे Nestle इंडिया और पीएनजी का शेयर अपने आप में काफी महंगा है। तो ऑल्टरनेटिवली आप इन कंपनीज के कोई म्यूचुअल फंड या ETF में इन्वेस्ट कर सकते हैं ताकि हम कम, ताकि आप कम इन्वेस्टमेंट से भी इन कंपनीज में एक्सपोजर ले सकें। और अब अगर बात की जाए कि भाई जो FMCG Index है इसमें जो 15 कंपनीज हैं ये कैसे सिलेक्ट होती हैं, क्या ये हमेशा सेम रहती हैं, तो ऐसा नहीं है। जैसे कि दूसरे इंडेक्स की मेथोडोलॉजी होती है कि इसकी रीबैलेंसिंग की जाती है हर 6 महीने में 31 जनवरी और 31 जुलाई का डेटा लिया जाता है और उससे पहले जो 6 महीने का डेटा की परफॉर्मेंस होती है उसके बेसिस पे इसमें चेंजेस किए जाते हैं और जो भी चेंजेस होते हैं उसको इंप्लीमेंट करने से पहले 4 वीक का नोटिस दिया जाता है। तो इसमें कौन-कौन सी कंपनीज इंक्लूड हो सकती हैं, तो उसकी जो मेथोडोलॉजी है, पहले पहले तो वो निफ्टी 500 में कंपनीज आनी चाहिए और अगर निफ्टी 500 में 10 कंपनीज भी ऐसी नहीं है जो FMCG सेक्टर से आ रही हो तो हम टॉप 800 कंपनीज देखते हैं और उसमें से मिनिमम 10 कंपनीज जो कि FMCG सेक्टर की हैं वो इस इंडेक्स में इंक्लूड की जाती हैं।
इसके अलावा जो भी कंपनी इस इंडेक्स में इंक्लूड होगी वो FMCG सेक्टर से होनी चाहिए, पिछले छह महीने में कम से कम 90 परसेंट उनकी ट्रेडिंग फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए और ये कंपनी की कम से कम छह महीने पुरानी हिस्ट्री होनी चाहिए। अगर मान लो कि कोई नई कंपनी लिस्ट होती है, आईपीओ लेकर के आती है, तो उस केस में एक्सेप्शन दी जाती है कि अगर वो बाकी की जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल कर रहे हैं तो वो तीन महीने बाद भी इस इंडेक्स में इंक्लूड करी जा सकती हैं। और जो टॉप 500 कंपनीज में जो पहली 15 FMCG कंपनीज होती हैं फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से, यानी कि जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसमें से अगर प्रमोटर का हिस्सा हटा दें तो उसके बाद जो पहली 15 कंपनीज होती हैं वो इस इंडेक्स में इंक्लूड की जाती हैं। हालांकि इसके अलावा भी एक कंडीशन होती है कि जो इसमें weightage दी जाती है वो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से दी जाती है, लेकिन ये ध्यान रखा जाता है कि कोई भी सिंगल कंपनी इतनी बड़ी ना हो कि वो 33 परसेंट या इससे ज्यादा की weightage रखे, क्योंकि अदरवाइज वो एक कंपनी बेस्ड इंडेक्स हो जाएगा रादर देन पूरे सेक्टर को रिफ्लेक्ट करने वाला इंडेक्स। तो दूसरी कंडीशन ये होती है कि कोई जो टॉप तीन स्टॉक है उनकी जो मिलाकर के जो weightage है वो 62 परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो आज की डेट में अगर हम weightage की बात करें तो ITC जिनकी की सबसे ज्यादा weightage है 29.71 परसेंट, जो कि 33 परसेंट से कम है, तो इसलिए ये क्राइटेरिया फिट करती है। उसके बाद आपको दूसरे नंबर पे हिंदुस्तान यूनिलीवर दिखेगी 24.72 परसेंट के साथ। तीसरे नंबर पे Nestle इंडिया लगभग पौने आठ परसेंट की इसकी weightage है। तो अगर इन तीनों को जोड़ दिया जाए तो ये लगभग 60 61 परसेंट के आसपास आती है, यानी कि जो 62 परसेंट का क्राइटेरिया है इसको भी मीट कर रही है। उसके बाद आपको टाटा कंज्यूमर की 6 परसेंट के आसपास, Britannia की लगभग 6 परसेंट के आसपास weightage दिखेगी। फिर आपको Dabur, Godrej consumer, Marico, United Spirits वगैरह की weightage दिखेगी। तो ओवरऑल जो सबसे ज्यादा weightage है वो ITC, HUL और Nestle की है, और इसके अलावा टाटा कंज्यूमर और Britannia की। और अब अगर बात की जाए कि भाई अगर आप FMCG Index की कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं। पहली ऑप्शन तो है कि आप डायरेक्टली इन कंपनीज में इन्वेस्ट कीजिए, तो उसके लिए आपके बहुत सारे पैसे लगेंगे। जैसे कि हमने डिस्कस किया कि पचास हजार रुपए में तो आप एक एक स्टॉक ही ले पाएंगे, और अगर आप किसी एक पर्टिकुलर कंपनी को छोड़ देते हैं तो आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई नहीं कर पाएंगे। तो अब आपके पास ऑप्शंस रह जाती हैं, या तो म्यूचुअल फंड के जरिए या ETF के जरिए आप इन कंपनीज में इन्वेस्ट कीजिए। तो कोई भी म्यूचुअल फंड ऐसा नहीं है जो कि प्योरली जो FMCG Index की ये पंद्रह कंपनी है सिर्फ उसी में इन्वेस्ट करता हो। हालांकि अगर ईटी मनी के हिसाब से देखें तो कंजम्पशन म्यूचुअल फंड है जो कंजम्पशन थीम पे बेस्ड है, आप ये देख सकते हैं जो ईटी मनी के हिसाब से टॉप म्यूचुअल फंड है। हालांकि ये इन पंद्रह कंपनीज में हो सकता है कि इन्वेस्ट करते हो, उनकी weightage डिफरेंट हो, या कुछ और कंपनीज में भी इन्वेस्ट करते हो, या कुछ कंपनीज में ये इन्वेस्ट ना करते हो, लेकिन मोटा मोटी आपको जो भी कंजम्पशन बेस्ड म्यूचुअल फंड दिखेंगे उनकी कहीं ना कहीं मेजोरिटी जो इन्वेस्टमेंट है वो इन्हीं कंपनीज में होगी। तो एक रास्ता तो आप ये चुनकर चुन सकते हैं। हालांकि इसमें जो आप expense ratio पे करते हैं जो म्यूचुअल फंड मैनेजर्स होते हैं वो काफी ज्यादा होती है, लगभग डेढ़ से दो परसेंट भी हो सकती है, क्योंकि ये ये फंड्स एक्टिवली मैनेज किए जाते हैं। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि भाई मैं तो इन पंद्रह कंपनीज में जो भी इंडेक्स की weightage रहती है उस हिसाब से इन्वेस्ट करना चाहता हूं, तो आपके पास ऑप्शन है ETF की। तो आज की डेट में एक ETF है जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, जैसे कि ICICI प्रूडेंशियल FMCG ETF। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने DEMAT account में ICICI FMCG के नाम से ढूंढेंगे तो आपको ये ETF दिख जाएगा, जिसका कि रेट आज की डेट में चार सौ उन्नीस रुपए के आसपास चल रहा है। और अगर इसका पी रेशो देखा जाए तो अड़तीस की है, पीबी रेशो 9.45 की, और इसकी डिविडेंड यील्ड है 2.11%, यानी कि FMCG कंपनीज है वो काफी अच्छा डिविडेंड देती है, जैसे कि ITC, तो इस तरह से इसकी डिविडेंड यील्ड काफी अच्छी है। और अगर इसके अलावा बात की जाए तो एयूएम के हिसाब से सिर्फ 35 करोड़ की कंपनी एयूएम है अभी इस इंडेक्स की, तो ये ज्यादा अच्छी नहीं मानी जाती। माना जाता है कि 500 करोड़ हो तो liquidity अच्छी होती है, लेकिन अभी ज्यादा ये पॉपुलर नहीं हुए हैं, बहुत सारे लोग इसमें इन्वेस्ट नहीं करते हैं। तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में जब ये थोड़ा पॉपुलर हो जाए तो आपको इसकी एयूएम बढ़ती हुई दिखे। Expense ratio 0.2% है जो कि हायर साइड पे है, लेकिन अगर म्यूचुअल फंड से कंपेयर करेंगे तो काफी रीजनेबल है। आ, लेकिन अगर आप Nifty 50 के ETF से करेंगे तो उनकी 0.10% से कम होती है। तो उसका भी रीजन अगेन ये है कि अभी ये ज्यादा पॉपुलर नहीं हुए हैं, ज्यादा बड़ा साइज नहीं है। जिस दिन साइज बड़ा हो गया तो expense ratio भी घटा दी जाएगी। हालांकि जो कैटेगरी की expense ratio है उससे इनकी बेटर है। Tracking error 0.14% है, ये भी 0.10% से कम हो तो अच्छा है, लेकिन अगेन ये भी इसलिए है क्योंकि इनका एयूएम बहुत ही छोटा है, इनको कुछ पैसा रखना पड़ता है रिडम्पशन वगैरह के लिए, तो पूरी तरह से ये इसको फॉलो नहीं कर पाते। लेकिन जैसे जैसे ये फंड बड़ा होगा तो tracking error भी अपने आप कम होता जाएगा। तो ओवरऑल अगर आप FMCG Index में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का FMCG ETF आपके लिए बेस्ट है। इसके अलावा अगर आप इसकी एक साल की परफॉर्मेंस देखेंगे तो इसने 14.85% की रिटर्न दी है, और इसमें जो भी कंपनीज इंक्लूडेड है जब वो डिविडेंड देती हैं तो वो भी इनमें ऐड होता जाता है। तो इसलिए अगर आप देखेंगे प्योरली अगर FMCG Index की जो परफॉर्मेंस होगी वो इससे कम होगी क्योंकि इसमें डिविडेंड भी इंक्लूडेड होता है। और अब अगर बात की जाए कि क्या हमें जो Nifty FMCG Index का ETF है इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर इसकी पिछले एक साल की परफॉर्मेंस देखें तो इसने 13.41% की रिटर्न दी है। पिछले साल जुलाई में ये 36,000 के आसपास ट्रेड करता था, वहां से बढ़ते बढ़ते इसने 42,000 का पीक टच किया जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही किया था।
और अब ये 41,000 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, यानी कि अगर 52 वीक हाई देखा जाए तो उसके काफी क्लोज ये ट्रेड कर रहा है। तो इसने काफी हद तक परफॉर्मेंस अच्छी जो है वो दे चुके हैं। हालांकि इसमें जो बेस्ट टाइम था इन्वेस्ट करने का वो मार्च के आसपास था, जबकि ये अपने 52 वीक लो जो इसका 33,400 था उसके आसपास ट्रेड कर रहा था। हालांकि अब ये काफी बढ़ चुका है। तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में, क्योंकि जो इंडेक्स बेस्ड इन्वेस्टमेंट होती है वो लॉन्ग टर्म विजन के साथ की जाती हैं, तो जब इसमें अच्छी खासी गिरावट आए, करेक्शन हो, तो बेटर टाइम होता है, अनलेस कि आपको बहुत ज्यादा भरोसा है कि FMCG कंपनीज तो आगे आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छी रिटर्न दे सकती हैं। नहीं तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में जब इसमें ठीक ठाक करेक्शन आए, अपने 52 वीक लो के आसपास ट्रेड कर रहा हो जैसा कि मार्च में कर रहा था, तो वो टाइम बेटर होगा ऐसे इंडेक्स की ETF में इन्वेस्ट करने का। और अगर हम देखें पिछले एक साल में 30 जून का डेटा है, क्योंकि इसमें आपने देखेंगे कि Nifty FMCG की जो परफॉर्मेंस है वो 10% से कम है, क्योंकि पिछले एक महीने में इन्होंने लगभग 10% की रिटर्न दिया, तो इसलिए आज की डेट में ये 13.4% की रिटर्न दे चुके हैं। बट अगर हम एक साल की परफॉर्मेंस देखें तो Nifty FMCG, ऑटो और खासकर एनर्जी सेक्टर काफी चले हैं। तो जो सेक्टर नहीं चले हैं मेरी पर्सनल ओपिनियन में उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, जैसे कि आईटी है। आईटी फर्दर जुलाई में भी गिरा है, ये 30 जून तक की परफॉर्मेंस है, तो ये फर्दर आपको गिरता हुआ दिखेगा, तो ये एक अच्छी ऑप्शन है। इसके अलावा फार्मा लगभग 13-14% पिछले एक साल में गिर चुका है, तो वो एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है। बैंक भी कंपैरेटिवली अच्छी ऑप्शन है। तो मुझे लगता है कि अगर आप लॉन्ग टर्म विजन के साथ इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो सेक्टर के ETF ज्यादा आपको सूट करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.